नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक DG Optimization की तरफ से आपका स्वागत करता हूं। पिछले ट्यूटोरियल में हम लोग लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में पढ़े थे। इस ट्यूटोरियल में हम लोग देखेंगे कि string Operators क्या होते हैं और इन्हें किस तरह से PHP में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। PHP ने स्ट्रिंग के लिए दो स्पेशल ऑपरेटर असाइन कर रखे दे रखे हैं, जिनको कि हम लोग स्ट्रिंग को मैनिपुलेट करने के लिए यूज़ करते हैं। मैनिपुलेट के उनको जोड़ने के लिए यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली उनको कॉन्कैटिनेशन भी कहते हैं और कॉन्कैटिनेशन असाइनमेंट भी कहते हैं। ठीक है, तो कॉन्कैटिनेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं हम लोग, आइए देखते हैं। मान लीजिए हम लोग दो वेरिएबल ले लेते हैं। एक वेरिएबल ले लेते हैं डॉलर ए, जिसकी वैल्यू हम लोग ले लेते हैं हेलो। डॉलर ए की वैल्यू मैंने ले ली हेलो, इसमें हेलो वैल्यू असाइन कर दी। दूसरी ले ली मैंने डॉलर बी, जिसकी वैल्यू मैंने असाइन कर दी PHP. ठीक है, तो ये हो गया दो दो वेरिएबल हमने ले लिए, डॉलर ए और डॉलर बी। ठीक है, तो इसको हम लोग कैसे कॉन्कैटिनेशन किसको कैसे यूज़ करते हैं, कॉन्कैटिनेशन डॉट से करते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे यूज़ कर सकते हैं। चलिए मान लीजिए हमने यहाँ पे इसको इको इको ले लिया हमने, इको, ठीक है, dollar A dot dollar B. ठीक है, अब ये इसकी वैल्यू को यहाँ पर असाइन कर देगा, यानी कि हेलो PHP ये यहाँ पे लिख देगा। देखिए यहाँ पे हमने स्पेस दे दिया ऐसे। ठीक है, इस तरह से हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। चलिए चलिए देखते हैं। ये देखिए इसने लिख दिया हेलो PHP. ठीक है, तो दो स्ट्रिंग को इसने एक साथ जोड़ दिया। अगर मान लीजिए हमें इसमें स्पेस जोड़ना है तो हम यहाँ पर इसको ऐसे डॉट इस तरह से हम लोग इसमें स्पेस जोड़ सकते हैं। देखिए इस तरह से। अब यहाँ पे इसके बीच में स्पेस आ गया। अब देखिए यहाँ पे ये स्पेस भी उसको ले लेगा, स्पेस भी कोई एक स्ट्रिंग की तरह। देखिए यहाँ पे स्पेस आ गया इसमें। तो इस तरह से हम लोग इसमें स्पेस भी लगा सकते हैं। और दूसरा जो इसमें ऑपरेटर होता है वो होता है कॉन्कैटिनेशन असाइनमेंट। कॉन्कैटिनेशन असाइनमेंट क्या होता है, आइए देखते हैं इसको कॉन्कैटिनेशन असाइनमेंट को कैसे यूज़ कर सकते हैं। इसमें देखिए जो यही टेक्स्ट हमने लिखा हुआ है इस तरह से इको डॉलर ए डॉट फिर डॉलर बी, इसको हम लोग लिख सकते हैं इसमें इस तरह से। ये डॉट लिखा हमने और डॉट के साथ लगा दिया हमने इक्वल टू, तो यानी कि ये पहले ऐड करेगा। जैसे हमने अभी इसके पहले पढ़ा था कि प्लस लगाते थे फिर उसके बाद इक्वल टू करते थे, तो वो पहले प्लस करता था, प्लस प्लस करता था, प्लस करता था, फिर उसके बाद उसकी वैल्यू असाइन करता था। तो इसी तरह से हम लोग यहाँ पर डॉट पहले लगाए हैं इक्वल टू के, तो ये पहले बी को ए के साथ ऐड करेगा और उसके बाद उसकी वैल्यू डिस्प्ले करेगा। तो आइए देखते हैं यहाँ पर क्या करता है, ये हेलो PHP यहाँ पर डिस्प्ले करता है कि नहीं। ये देखिए हेलो PHP यहाँ पर डिस्प्ले कर दिया। तो इसको कहते हैं कॉन्कैटिनेशन असाइनमेंट ऑपरेटर। तो ये इस तरह से स्ट्रिंग के ऑपरेटर्स हो गए।
अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप comment box में ज़रूर लिखिएगा। अगली वीडियो में मैं आपको लेकर के आऊँगा एरे ऑपरेटर्स के बारे में। आप प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।